नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि धीरे धीरे करके आपको SSC MTS और हवलदार के रिगार्डिंग सब कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। आ, और कल इसके आ, फाइनल कटअप पे वीडियो लाएंगे कि आपका स्कोर कितना तक आएगा तब आपको इसमें फाइनल सिलेक्शन होने का चांस रहेगा, और उस पर भी वीडियो लाएंगे, सब कुछ आपको अच्छा से कंपेयर करके दिखाएंगे। तो आप लोग अच्छा से चैनल के साथ बने रहें। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे, जैसा कि आपको पहले भी धीरे धीरे करके सब कुछ आपको बता रहे हैं कि SSC MTS में जाने के बाद आपको सैलरी कितना मिलेगा, आपको लीव कितना मिलेगा, सब कुछ आपको धीरे धीरे बता रहे हैं। और ये सब बातें सबको यूट्यूब पे आपको नहीं बताएगा, ओके। लेकिन आपको ये सब जानना ज़रूरी है कि गवर्नमेंट जॉब में जाने के बाद क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों आज हम लोग ये चर्चा करेंगे कि SSC MTS और हवलदार के जॉब में जाने के बाद सैलरी कब कब इंक्रीज करती है और आपका जब ज्वाइनिंग होगा तो पहली बार सैलरी कितने दिनों के बाद इंक्रीज होगी, सब आपको अच्छा से इस वीडियो में बता देंगे। और कैसे कैसे सैलरी इंक्रीज होती है सब कुछ आपको आज इस वीडियो में अच्छा से समझा देंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आप लोग यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको यदि ये जानकारी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ओके। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले कि सैलरी कैसे इंक्रीज होगी, आ, कैसे कैसे सैलरी इंक्रीज होती है, और ये बातें सिर्फ SSC MTS और हवलदार के पोस्ट पे लागू नहीं होगा। आप यदि किसी भी पोस्ट पे जा रहे हैं, आपका सिलेक्शन किसी भी पोस्ट के लिए हुआ है तो सब पे ये लागू होगा, ये सभी गवर्नमेंट जॉब में लागू होता है, ओके। तो दोस्तों आइए आपको दिखाते हैं कि सैलरी कैसे कैसे इंक्रीज होती है, किन किन बातों पे ये डिपेंड करती है। दोस्तों सैलरी इंक्रीज होने के लिए मेनली दो फैक्टर काम करता है। पहला क्या है, आपका बेसिक इंक्रीज यानी कि एनुअल जो इंक्रीमेंट होता है वो, और उसके बाद डीए इंक्रीज यानी कि डियरनेस अलाउंस जो बढ़ता है, यानी कि महंगाई भत्ता जो बढ़ता है, यानी कि जो सैलरी इंक्रीज करती है मेनली इस दो बातों पे करती है कि आपका बेसिक इंक्रीज करता है और आपका डीए इंक्रीज करता है। इसी से आपका हर साल सैलरी इंक्रीज होते रहती है। तो यह कैसे होती है, कब कब होती है, आइए आपको जल्दी से बता देते हैं। पहला बात है दोस्तों कि एनुअल इंक्रीमेंट कब होती है, यानी कि बेसिक जो आपका है वो इंक्रीज कब होता है। बेसिक कहने का मतलब है कि जैसे आपको पिछला वीडियो में बताए थे कि SSC MTS और हवलदार का जो बेसिक है वो अठारह हज़ार है और इसी पे आपका सब कुछ जो अलाउंस होता है बेसिक पे ही डिपेंड करता है। ज़्यादातर अलाउंस जैसे कि डीए, एचआरए, आपका बेसिक जितना ज़्यादा रहेगा उतना ही ज़्यादा आपको एचआरए मिलेगा, यानी कि हाउस रेंट अलाउंस, उतना ही ज़्यादा आपको डीए मिलेगा, क्योंकि इसी पे तो मिलता है, है ना। तो ये आपका अठारह हज़ार है तो अठारह हज़ार का उतना परसेंट मिलेगा। मान लीजिए कि बेसिक पचास हज़ार रहेगा तो पचास हज़ार का उतना परसेंट मिलेगा। जैसे कि अभी आपका डीए है चौंतीस परसेंट, तो अभी तो आपको अठारह हज़ार का चौंतीस परसेंट मिलेगा। बेसिक जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा आपका सैलरी होगा, है ना। तो दोस्तों जब आप जॉब में जाइएगा, जब आप ज्वाइन करिएगा, उसके बाद पहली बार आपका ये इंक्रीमेंट कब होगी, आइए आपको बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले कि इसका जो रूल है कि छः महीना यानी कि सिक्स मंथ्स क्वालिफाइंग सर्विस होना चाहिए, यानी कि आप कंटिन्यू जॉब में हैं, आपका छः महीना का सर्विस होना चाहिए, यानी कि आप जब ज्वाइन करिएगा तो कम से कम आपका छः महीना का जब जॉब हो जाएगा, आप जब जॉब में छः महीना रह लीजिएगा, यानी कि आप जब अच्छे से कंटिन्यू छः महीना जॉब कर लेते हैं उसके बाद आपका इंक्रीमेंट लगेगा। और ऐसा नहीं है कि छः मंथ आपका कंप्लीट हुआ और अगले मंथ इंक्रीमेंट लग गया, आपका जो है बेसिक इंक्रीज कर जाएगा, ऐसा भी नहीं होता है। ये इंक्रीमेंट होने के लिए, बेसिक इंक्रीज होने के लिए दो डेट दी हुई है। कौन कौन डेट, तो आइए आपको बताते हैं कौन कौन है। एक जनवरी और एक जुलाई, हर साल एक जनवरी और एक जुलाई को सैलरी इंक्रीज करती है, यानी कि एनुअल इंक्रीमेंट होती है। मान लीजिए कि अभी आपका क्या है, अगस्त है, आप अगस्त में कोई जॉब जाके ज्वाइन करते हैं तो छः महीना जो कंप्लीट होगा वो आपका फरवरी 2023 में जाके कंप्लीट होगा, है ना। तो इसके बाद जो इंक्रीमेंट का जो डेट आएगा वो आपका कब आएगा, जुलाई आएगा, क्योंकि जनवरी तो निकल चुका है, आपका छः महीना कंप्लीट नहीं हुआ। तो अगला जो डेट आएगा वो आपका कब आएगा, जुलाई। तो फिर इस जुलाई में एक जुलाई को आपका सैलरी इंक्रीज कर जाएगा, आपका जो है बेसिक वो इंक्रीज कर जाएगा, यानी कि उसको एनुअल इंक्रीमेंट कहा जाता है। जैसे आपका सैलरी जुलाई में इंक्रीज किया तो हर साल आपका जो इंक्रीमेंट होगा वो जुलाई में ही होगा। और अब मान लीजिए कि कोई जैसे मार्च में जाके ज्वाइन किया, किसी भी साल के मार्च में जाके ज्वाइन किया, तो इसका जो छः महीना जो कंप्लीट होगा वो तो अगस्त में कंप्लीट होगा, तो जुलाई तो निकल चुका है, तो इसका तो इंक्रीमेंट नहीं हुआ, तो इसका जो इंक्रीमेंट होगा वो आपका कब होगा, जनवरी में। तो उसका हर साल इंक्रीमेंट लगेगा जनवरी में ही। समझ में आ गया? यानी कि आपका एक बार जब इंक्रीमेंट या तो जनवरी में लगेगा या तो जुलाई में लगेगा, पहली बार जब लगेगा उसी डेट को हर साल लगेगी। यानी कि पहली बार आपका यदि इंक्रीमेंट लगा जुलाई में तो हर साल लगेगी जुलाई में, यदि पहली बार जनवरी में लगा तो हर साल लगेगा जनवरी में। समझ में आ गया? ओके। और अब आइए सबसे जो इंपॉर्टेंट रही कि कितना इंक्रीज होता है, तो ये दोस्तों सेवन्थ पे कमीशन जो आया था 2016 में, इसमें आपका है कि तीन परसेंट अभी इंक्रीज करने का है। और जैसे एट्थ पे कमीशन आपका 2026 में आएगा, तो ये रूल जैसे चेंज होते रहता है। समझ में आ गया? तो अभी जो है आपका बेसिक तीन परसेंट इंक्रीज करता है। तीन परसेंट कहने का अर्थ है कि अभी आपका जैसे SSC MTS और हवलदार के लिए बेसिक कितना है, अठारह हज़ार, तो इसका तीन परसेंट आपका कितना होगा, अठारह तिया चौवन, पाँच सौ चालीस। तो इंक्रीमेंट जो आपका होगा, बेसिक जो आपका इंक्रीज करेगा वो करेगा पाँच सौ। ये राउंड फिगर में होता है, आपका बीच वाला डाटा नहीं लिया जाता है। यानी कि आपका इंक्रीज किया पाँच सौ चालीस, यानी कि ये चालीस नहीं होगा, पाँच सौ ही होगा। यानी कि आपका जो अब हो जाएगा जो बेसिक वो अठारह हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। समझ में आया? और अब आप ये बोलिएगा कि चालीस क्यों नहीं लिया, तो यह इसलिए नहीं लेता है कि यह राउंड फिगर में होना चाहिए। और मान लीजिए कि आपका इंक्रीज होके आता पाँच सौ साठ, तो फिर आपका जो सैलरी आपका इंक्रीज करता है वो 600 कर जाता है। यानी कि इसका जो रूल है कि 550 से यदि ऊपर हुआ या फिर 550 भी हुआ तब भी आपको आगे वाला मिलेगा, यानी कि 600 वाला। और यदि आपका 550 से नीचे हुआ 500 आपको मिलेगा। समझ में आ गया? तो ये राउंड फिगर में चलता है, बीच बीच वाला ये नहीं आता है। ओके, हाँ, तो ये इसका रूल है। आपका बेसिक का तीन परसेंट ये इंक्रीज करता है, यानी कि आपका जो पहला इंक्रीमेंट होगा वो अठारह हज़ार पाँच सौ आपका बेसिक हो जाएगा। फिर अगले साल इसका तीन परसेंट होगा, अठारह हज़ार पाँच सौ का तीन परसेंट होगा। इसी तरह करते करते यह इसका तीन परसेंट हर साल इंक्रीज करता है। समझ में आ गया? और अब आइए आपको दिखाते हैं आगे। पहली बात तो ये हो गई, सैलरी जो इंक्रीज करती है आपका बेसिक इंक्रीज करता है तब। और सेकंड जो चीज़ होती है वो आपका डियरनेस अलाउंस होती है, यानी कि डीए महंगाई भत्ता, और ये हर छः महीना पे बढ़ता है। आप लोग न्यूज़ में भी देखते होंगे हर एक छः महीना पे इंक्रीज करते रहता है। और अभी जो कर रहा है कभी तीन परसेंट कर रहा है, कभी चार परसेंट कर रहा है, इस तरह करके यह इंक्रीज होते रहता है। आ, मतलब जैसे अभी आपका डीए है चौंतीस परसेंट और यह जनवरी में ही इंक्रीमेंट हुआ है, अभी जुलाई वाला अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। और जैसे जुलाई वाला अनाउंसमेंट हो जाता है तो यह इंक्रीज होकर अड़तीस तक हो सकती है, या फिर आपका जो है सैंतीस होगा, तीन से चार परसेंट इंक्रीज करती है। ओके, तो डीए कब कब आपका इंक्रीज करती है? साल में दो बार, जनवरी और जुलाई को करती है। समझ में आ गया? तो ये आपका मेनली हुआ डीए, और उसके बाद आपका हुआ बेसिक हुआ। बेसिक साल में एक बार इंक्रीज करता है और डीए साल में दो बार इंक्रीज करता है, यानी कि इसी वजह से आपका सैलरी हर साल इंक्रीज होते रहती है। ओके, तो दोस्तों होप सो कि आपको अच्छा से समझ में आ गया होगा कि सैलरी कैसे कैसे इंक्रीज करती है। तो ये सभी पोस्ट के लिए लागू होता है, जो भी जॉब में आप जा रहे हैं, किसी भी पोस्ट में जा रहे हैं, सभी पे ये लागू होता है। ओके, तो दोस्तों आपको यदि ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें, और आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक अच्छा सा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।